प्यारे बच्चों, हम करेंगे कक्षा पाँच के हिंदी के ऐठ ग्रेड अभ्यास पुस्तिका के पाठ एक को। बिल्कुल भी देर न करते हुए बच्चों, चलते हैं हम इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की ओर। बच्चों, इस अभ्यास पुस्तिका का जो पाठ एक है वो है पुष्प की अभिलाषा। तो इसका जो प्रश्न क्रमांक एक है बच्चों, वो है सुरबाला के गहने किससे गूंथे हैं। तो इस कविता में जब हमने पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि जो सुरबालाएँ होती हैं, देवकन्याएँ होती हैं, उस उनके जो गहने होते हैं वो पुष्पों से यानी फूलों से गूंथे होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ये प्रश्न क्रमांक एक कर सकते हैं। प्रश्न क्रमांक दो है बच्चों, मातृभूमि वीरों से क्या अपेक्षा रखती है? तो इसका उत्तर लिखेंगे आप, मातृभूमि वीरों से देश प्रेम, त्याग और बलिदान की अपेक्षा रखती है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो जो प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों, वो है शीश शब्द का अर्थ लिखिए। यहाँ पर हमें शीश शब्द का अर्थ लिखना है कि शीश शब्द का अर्थ क्या है। तो शीश शब्द का अर्थ होता है बच्चों सिर, या फिर हम इसे सर भी बोलते हैं। तो जो बच्चों इस पाठ का प्रश्न क्रमांक चार है वो है निम्नलिखित शब्दों का नए वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो जो वाक्य आपकी पुस्तक में दिया है बच्चों, वो वाक्य अपन को हमें नहीं बनाना, हमें कुछ नया वाक्य बनाना है। जैसे पहला शब्द है हरी, तो यहाँ पर इसके लिए आप सब वाक्य बना सकते हैं बच्चों, पुष्प हरी लायक नहीं बनना चाहता, ठीक है। अब जो दूसरा शब्द है बच्चों वो है भाग्य। इसके लिए आप नया शब्द वाक्य बना सकते हैं, इंसान को केवल अपने भाग्य के भरोसे नहीं बैठना चाहिए, ठीक है, उसे मेहनत भी करना चाहिए। तो इस प्रकार से इस शब्द का भी आप वाक्य बना सकते हैं। जो तीसरा शब्द है वो है पथ। तो इसका आप वाक्य बनाना बच्चों, एक सच्चा व्यक्ति हमेशा सच्चाई के पथ पर चलता है। इस प्रकार से ये आपका प्रश्न क्रमांक चार भी पूर्ण होता है। जो प्रश्न क्रमांक पाँच है बच्चों वो है, यदि आप वनमाली होते तो बगीचे में आप क्या-क्या कार्य करते। तो वनमाली बगीचे में क्या-क्या करता है बच्चों, पेड़ पौधे लगाता है बगीचे में, और दूसरी बात क्या करता है, उन पेड़ पौधों का ख्याल रखता है, कहीं कोई पेड़ पौधा सूख ना जाए या फिर खराब ना जाए हो जाए। वक्त वक्त पे उनके क्या करता है, पानी देता है उन्हें और उनकी कटाई छटाई करता रहता है, जिससे कोई पेड़ पौधा खराब ना हो। तो यही वनमाली का काम है बच्चों। तो आप इसका उत्तर लिखेंगे बच्चों, यदि हम वनमाली होते तो अपने बगीचे में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे लगाते और उनकी देखभाल करते। इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। ये है प्रश्न क्रमांक छः। तो इसमें दिया है कविता में आए किन्हीं तीन संज्ञा शब्दों का प्रयोग करते हुए उन्हें तीन वाक्य बनाइए। तो जहाँ यहाँ पर पहला शब्द है बच्चों पुष्प। तो पुष्प के लिए अपन वाक्य बना सकते हैं बच्चों, पुष्प सभी को पसंद है, सभी सभी को पुष्प या फूल पसंद होते हैं बच्चों, ठीक है। इस तरीके से आप इसका वाक्य बना सकते हैं। और अगला जो वाक्य शब्द है बच्चों, संज्ञा शब्द है, वो है वनमाली। तो वनमाली के लिए हम वाक्य बना सकते हैं, वनमाली बगीचे के पेड़ पौधों की देखभाल करते हैं। इस तरीके से आप ये अगला प्रश्न है बच्चों, प्रश्न क्रमांक सात ये है, यदि पुष्प की जगह पुस्तक अपनी अभिलाषा बताती तो उसकी क्या क्या अभिलाषाएं होती हो सकती थी, अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बच्चों कि इस कविता में जो पाठ एक है पुष्प की अभिलाषा, उसमें पुष्प ने अपनी अभिलाषाएं बताई थी कि मैं सुरबाला के गहनों में ना गूंथा जाऊं, मैं राजाओं के सर पर इस तरीके से उसने अभिलाषाएं बताई थी, ठीक है। और यहाँ पर अगर वो बोल रहे हैं कि अगर पुष्प पुष्प की जगह पुस्तक होती तो उसकी क्या क्या अभिलाषाएं होती, तो पुष्प की जो अभिलाषा होती वो ये होती कि पुष्प की जो बहुत महंगी महंगी किताबें आती हैं बच्चों, जैसा कि हम देखते हैं, तो वो उन किताब वो किताबें निःशुल्क होना चाहिए, तभी वो सभी बच्चे उन्हें पढ़ पाते और उनका जो ज्ञान का भंडार है वो प्राप्त कर पाते। तो इस प्रश्न का उत्तर आप इस तरीके से लिख सकते हैं बच्चों, मैं आपको पढ़ के बताते बता देता हूँ। यदि पुष्प की जगह पुस्तक अपनी अभिलाषा बताती तो पुस्तक की अभिलाषा होती कि वह निःशुल्क हो, जिससे वह अपने ज्ञान के भंडार से सभी का जीवन संवार पाती और अज्ञानता रूपी अंधकार को संपूर्ण रूप से हटा पाती। इस तरीके से आप पुस्तक की अभिलाषाएं लिख सकते हैं। आप अब बच्चों हम मूल्यांकन एक के प्रश्नों को देखेंगे। इसका जो पहले नंबर का प्रश्न है वो है पथ शब्द का पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो पथ शब्द का पर्यायवाची होता है बच्चों रास्ता, आप रास्ता लिख सकते हैं इसके पर्यायवाची के रूप में। आप चलते हैं अगले प्रश्न। प्रश्न क्रमांक दो है वो है आप मातृभूमि की सेवा के लिए क्या-क्या कार्य करेंगे। तो हम मातृभूमि के लिए बच्चों अपना बलिदान देंगे, देश प्रेम करेंगे और ईमानदारी से अपने कर्तव्य का पालन करेंगे। तो इसका आप इस तरीके से उत्तर लिख सकते हैं, हम मातृभूमि के लिए त्याग, बलिदान, देश प्रेम और ईमानदारी से अपने कर्तव्य का पालन करेंगे। ठीक है, इस तरीके से इस प्रश्न का आप उत्तर लिख सकते हैं। आप बच्चों जो प्रश्न क्रमांक तीन है वो है पुष्प की अभिलाषा पाठ में आए हुए पांच पांच क्रिया शब्द तथा संज्ञा शब्दों को छांट कर लिखिए। तो यहाँ पर बच्चों मैंने यहाँ इस जगह पर क्रिया शब्दों को लिखा है छांट कर और इस जगह पर संज्ञा शब्दों को लिखा है। तो हमारा जो पहला क्रिया शब्द होगा वो होगा तोड़ना, दूसरा है ललचाना, तीसरा है फेंकना और चौथा है चढ़ाना और पांचवा है इठलाना। इस तरीके से ये पांच क्रिया शब्द आप लिख सकते हैं। और दूसरी साइड मैंने संज्ञा शब्दों को लिखा है बच्चों, पहला है सुरवाला, दूसरा है गहना, तीसरा है पुष्प, चौथा है वनमाली और पांचवा है माला। इस तरीके से आप संज्ञा शब्दों को भी लिख सकते हैं। तो संज्ञा शब्द आप जानते हैं बच्चों, जो नाम वाले जो शब्द होते हैं वो संज्ञा शब्द कहलाते हैं। इसमें किसी भी चीज़ का नाम हो सकता है। और क्रिया शब्द किसी काम का होना या करना क्रिया कहलाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों ये हमारा पार्ट एक पूर्ण होता है। आई थिंक ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी बच्चों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हमारी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो।